Welcome back everyone, welcome to civil services study. 84 practice test complete करने के बाद लगाते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर 85। UPPCS की टेस्ट सीरीज़ चलाई जा रही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक प्रश्न को पढ़ने के बाद दो सेकंड का टाइम मिलेगा। छोटे छोटे स्टेटमेंट वाले इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 85 तक पहुँच सकते हो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, हर दिन प्रैक्टिस करते रहिए। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। मोती जो होता है ना, मोती सीप जो निकलता है उससे क्या होता है वो? कैल्शियम ऑक्सलेट है, कैल्शियम सल्फेट है, कैल्शियम कार्बोनेट है या कैल्शियम ऑक्साइड है। क्या है मोती? मुख्य रूप से मोती है कैल्शियम सल्फेट नहीं है, क्या है? Calcium carbonate. Option number C है इसका आंसर। तो मोती मुख्य रूप से क्या है? कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। निम्नलिखित द्रवों में से कौन सा ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक है? इनमें ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक कौन? पानी तो है ही है, ऊष्मा और इलेक्ट्रिसिटी दोनों का, लेकिन पानी से कहीं अच्छा है पारा। तो देखिए, धातु जो होती हैं ऊष्मा की अच्छी चालक होती हैं, धातु अधिकांशतः ठोस होती हैं, परंतु पारा एक ऐसी धातु है जो साधारण ताप पर द्रव अवस्था में विद्यमान रहती है। दिए गए विकल्पों में पारा द्रव अवस्था में होने के कारण ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक है। मोनाजाइट निम्नलिखित में से किसका अयस्क है? मोनाजाइट किसका अयस्क है? देखिए, केरल की मोनाजाइट रेत में जो है थोरियम पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। वही कि लोहे का हेमेटाइट मैग्नेटाइट है। तो मोनाजाइट जो है थोरियम और सीरियम का मिश्रण है। भारत में यह केरल के तट पर पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है, केरल के तट की रेत में। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक रूप, प्लास्टर ऑफ पेरिस रासायनिक रूप से क्या है? क्या है? कैल्शियम कार्बोनेट है, कैल्शियम ऑक्साइड है, कैल्शियम ऑक्सलेट है या कैल्शियम सल्फेट है? प्लास्टर ऑफ पेरिस जिसका बोन के टूट फूट में जो है प्लास्टर चला जाता है, वही प्लास्टर ऑफ पेरिस की बात हो रही है। तो सल्फेट है ये, कैल्शियम सल्फेट। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक रूप, प्लास्टर ऑफ पेरिस रासायनिक रूप से क्या है? कैल्शियम सल्फेट है। प्रतिदीप्त नली में सर्वाधिक सामान्यतः प्रयोग होने वाली वस्तु कौन सी है? प्रतिदीप्त नली मतलब वो ट्यूबलाइट की बात हो रही है। क्या भरा होता है इसके अंदर बताइए, क्या भरा होता है प्रतिदीप के अंदर? देखिए, पारावाष्प और ऑर्गन भरा होता है, पारावाष्प और ऑर्गन सी।
तो प्रतिदीप्त नली में सर्वाधिक सामान्यतः निम्न दाब पर, इंपॉर्टेंट है, निम्न दाब पर युक्त है, ठीक है, उच्च दाब पर गलत हो जाएगा। निम्न दाब पर युक्त पारा वाष्प और ऑर्गन गैस भरी जाती है। लोहा जिससे प्राप्त किया जाता है वह क्या है? लोहा जिससे प्राप्त किया जाता है वो है हेमेटाइट या होता मैग्नेटाइट, तो उससे भी। मोनोजाइट रेत में जो है केरल की थोरियम है और पिंच ब्लेड से जो है यूरेनियम। तो देखिए हेमेटाइट जो है उससे लोहा प्राप्त होता है, मोनोजाइट रेत से थोरियम और पिंच ब्लेड से प्राप्त होता है यूरेनियम। थंबनेल पर प्रश्न पूछा है, उसका उत्तर पता चल गया होगा। एल्युमिनियम बनाने में कौन से मुख्य खनिज का प्रयोग होता है? देखिए हेमेटाइट मैग्नेटाइट से तो लोहा हो गया, एल्युमिनियम के लिए है बॉक्साइट, ऑप्शन नंबर सी। तो बॉक्साइट एल्युमिनियम का मुख्य अयस्क है जो एल्युमिनियम के जल योजित ऑक्साइड के रूप में पाया जाता है। एल्युमिनियम धातु का निष्कर्षण मुख्यतः बॉक्साइट अयस्क से विद्युत अपघटन विधि द्वारा किया जाता है। विद्युत अपघटन विधि। निम्नलिखित में से क्या जल से हल्का होता है? जल से हल्का क्या है इसमें? एल्युमिनियम नहीं, फिर क्या है? मैग्नीशियम, सोडियम है, सोडियम। तो सोडियम का जो अपेक्षित घनत्व होता है वो होता है ज़ीरो पॉइंट नौ सात और जल से हल्का होने के कारण ये जल पर तैरने लगता है। निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु नहीं है? स्टील मिश्र धातु है, पीतल मिश्र धातु है, ब्रॉन्ज मिश्र धातु है, लेकिन तांबा जो है मिश्र धातु नहीं है। तो तांबा यहाँ पर मिश्र धातु नहीं है। तांबे का प्रयोग विभिन्न प्रकार की मिश्र धातुओं के निर्माण में किया जाता है। पीतल, ब्रॉन्ज और स्टील यहाँ पर जो है मिश्र धातुएं हैं। गैल्वेनीकृत लोहे पर निम्नलिखित में से किसका लेप होता है? गैल्वेनीकृत लोहे पर क्यों करते हैं गैल्वेनीकृत लोहे को? जंग से बचाने के लिए जिंक का लेपन होता है, जस्ते का लेपन। बचपन में पढ़ा होगा आपने नाइन्थ में टेंथ में कि लोहे को जंग से बचाने के लिए उस पर जिंक धातु का लेपन किया जाता है। यह प्रक्रिया गैल्वेनीकरण कहलाती है। तो देखिए गैल्वेनीकृत लोहे पर जस्ते का लेप होता है, इसका उपयोग लोहे के प्रतिरक्षण में किया जाता है, मतलब लोहे को जंग रोधी बनाने हेतु। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस धातु से बनाई गई मिश्र धातु को हवाई जहाज तथा रेल के डिब्बों के पुर्जे के कामों में लिया जाता है? क्योंकि हल्की होती है ये लोहे से, तो लोहे से हल्की होगी तो लोहा तो होगा नहीं, एल्युमिनियम है बी, ठीक है, कॉपर थोड़ा महंगा है। तो देखिए एल्युमिनियम धातु जो है तांबे और लोहे की तुलना में हल्की होती है, तांबे से भी हल्की होती है एल्युमिनियम, इसलिए इसका प्रयोग जो है मुख्यतः हवाई जहाज एवं रेल के डिब्बों के पुर्जे बनाने में किया जाता है। एल्युमिनियम में जंग नहीं लगता। एल्युमिनियम के बर्तन में दुनिया खा रही है आजकल। जब भारत गुलाम था तो अंग्रेज़ जो थे भारतीय क्रांतिकारियों को जो बंदी बने थे उनको एल्युमिनियम के बर्तनों में बना हुआ खाना देते थे। क्यों? ताकि वो बीमार हो जाएं। ठीक है, तो एल्युमिनियम के बर्तन में खा रहे हैं लोग, लेकिन जो है शरीर के लिए तो हानिकारक ही है वो। अगर आपके घर में भी एल्युमिनियम के बर्तन होंगे ही, ठीक है, तो उसके लिए कभी स्टील के पात्र का यूज़ मत करना, मतलब उसको चलाने के लिए, क्योंकि एल्युमिनियम जो है नॉन बायोडिग्रेडेबल है, क्योंकि घिसता तो है वो, वो खाने के साथ पेट के अंदर भी जा रहा है। ठीक है, तो लकड़ी का चमचा होना चाहिए उसके लिए, जो वुडन चमचे आते हैं ना उसको चलाने के लिए। मान लीजिए सब्जी नीचे लग गई तो उसको चलाने के लिए जो है अगर आप लोहे या स्टील के बर्तन या एल्युमिनियम का ही किसी पात्र से उसको खुरचोगे तो वो क्या होगा, उसके छोटे छोटे कण जो नेकेड आई से दिखाई नहीं देते खाने के साथ पेट में जा रहे हैं आपके। इसलिए लकड़ी के पात्र का यूज़ करना ताकि वो उसके उसके घिसने से एल्युमिनियम छिले नहीं। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से टाँका एक मिश्र धातु है। टाँका यानी सोल्डर आयरन की बात हो रही है तो लेड और टिन की है ये, मतलब सीसा और टिन हो जाएगा इसका ए। तो टाँका मिश्र धातु है सीसे की और लेड की, आ, सीसे की और टिन की, यानी लेड और टिन की। लेड होता है इसमें अड़सठ प्रतिशत और टिन होता है बत्तीस प्रतिशत। निम्नलिखित धातु में से कौन सी एक अमलगम नहीं बनाती? अमलगम जस्ता बनाता है, तांबा बनाता है, कौन नहीं बनाता? मैग्नीशियम भी बनाता है, लोहा नहीं बनाता। तो देखिए अमलगम जो है पारा और अन्य तत्वों से मिलकर बनता है, परंतु लोहा पारे के साथ नहीं मिलता, अतः लोहे का अमलगम नहीं होता। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जर्मन सिल्वर में सिल्वर का प्रतिशत कितना होता है? देखिए जर्मन सिल्वर है और इसमें सिल्वर ही नहीं है, ठीक है, जीरो प्रतिशत होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो जर्मन सिल्वर में सिल्वर यानी चांदी का प्रतिशत जीरो होता है। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व जर्मन सिल्वर में उपस्थित नहीं होता?
अब बताइए, जर्मन सिल्वर में एक तो सिल्वर ही नहीं होता, अगर प्रश्न इस तरह से पूछ लिया जाए तो एल्युमिनियम नहीं होता, ठीक है। सबसे ज़्यादा क्या होता है? तांबा, लगभग पचास प्रतिशत। तो जर्मन सिल्वर में जो तांबा होता है, मतलब जो कॉपर होता है पचास प्रतिशत होता है। उसके बाद होता है इसमें जिंक यानी जस्ता पैंतीस प्रतिशत, फिर निकल होता है इसमें पंद्रह प्रतिशत। इसमें सिल्वर नहीं होता और इसमें ना होता क्या, एल्यूमिनियम ना होता, क्रोमियम भी नहीं होता। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। पीतल निम्न में से किसकी मिश्र धातु है? पीतल किसकी बनी होती है? तांबा लोहे की, जस्ता लोहे की, तांबा जस्ता की या लोहा निकल की? पीतल तांबा और जस्ता, बिल्कुल पीतल जो है तांबे और जस्ते की मिश्र धातु है। ये पूछ लेते हैं इस तरह से प्रश्न, ये कौन किसकी मिश्र धातु है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण पीतल का रंग जो है हवा में फीका पड़ जाता है? पीतल को हवा में छोड़ देने पर उसका रंग फीका पड़ जाता है हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण, ठीक है। तो हवा में हाइड्रोजन सल्फाइड की उपस्थिति के कारण पीतल का रंग फीका पड़ जाता है, हरा जैसा पड़ जाता है। स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए निम्नलिखित में से किसकी मात्रा बढ़ाओगे? स्टील को कठोर बढ़ा बनाना है तो कार्बन की मात्रा बढ़ानी पड़ेगी उसमें। तो देखिए लोहे में जितना अधिक कार्बन मिलाते हैं स्टील उतना ही ज़्यादा कठोर बनता है। धब्बा रहित तो लोहा बनाने में लोहे के साथ प्रयुक्त होने वाली महत्वपूर्ण धातु कौन सी है? क्या है, एल्यूमिनियम या क्रोमियम? धब्बा रहित लोहा बनाना है क्रोमियम। तो धब्बा रहित लोहा बनाने में लोहे के साथ प्रयुक्त होने वाली महत्वपूर्ण धातु है क्रोमियम, क्रोमियम। अंतिम प्रश्न है, जंग लगने पर लोहे का भार बढ़ेगा घटेगा वही रहेगा? ये आप घर पे प्रैक्टिकल कर सकते हो, ठीक है। बढ़ जाता है, बढ़ जाता है, बढ़ता है, भारी हो जाता है लोहा। तो जंग लगने पर लोहे का भार जो है वो बढ़ता है, ठीक है, क्योंकि लोहे में जंग उस समय लगता है जब आर्द्रता की उपस्थिति में लोहा ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके लौह ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। इस अभिक्रिया के दौरान लोहे के साथ ऑक्सीजन की मात्रा भी जुड़ जाती है, अतः लोहे का भार बढ़ जाता है। और क्षरण भी इसी तरह होता है जंग से, ठीक है। चलिए, तो बीस प्रश्न थे ये जनरल साइंस के, इन पे एक बार नज़र मार लीजिएगा, बेसिक ही है सब। धन्यवाद।